प्रस्तावना। बेरोजगारी भारतीय युवा वर्ग के तन और मन में लगा हुआ एक घुन है, जो निरंतर उसकी क्षमता, आस्था और धैर्य को खोखला कर रहा है। प्रतिवर्ष लाखों की संख्या में बढ़ते बेरोजगारों का समूह देश की अर्थव्यवस्था के दिवालियेपन और देश की सरकारों के झूठे वायदों की करुण कहानी है। सच तो यह है कि मर्ज बढ़ता ही गया ज्यों ज्यों दवा की आपने। भारत में बेरोजगारी का स्वरूप। देश में बेरोजगारी के कई स्वरूप देखने को मिलते हैं। एक है आंशिक या अल्पकालिक बेरोजगारी और दूसरा पूर्ण बेरोजगारी। आंशिक बेरोजगारी गाँव में अधिक देखने को मिलती है। वहाँ फ़सल के अवसर पर श्रमिकों को काम मिलता है, शेष समय वे बेरोजगार से ही रहते हैं। निजी प्रतिष्ठानों में कर्मचारी की नियुक्ति अनिश्चितता से पूर्ण रहती है। बेरोजगारी का दूसरा स्वरूप शिक्षित बेरोजगारों तथा अशिक्षित या अकुशल बेरोजगारों के रूप में दिखाई देता है। बढ़ती बेरोजगारी। आज प्रत्येक परिवार में कुछ व्यक्ति बेरोजगार होते हैं। इन बेरोजगारों का भार परिवार के उन एक दो सदस्यों पर पड़ता है जो कुछ कमाते हैं। इस प्रकार निर्धन व्यक्ति और अधिक निर्धन बनता जाता है। यद्यपि उद्योग धंधों का देश में काफ़ी विस्तार हुआ है, किंतु साथ ही कुटीर उद्योगों के विनाश के कारण बेरोजगारी की दशा में कोई उल्लेखनीय सुधार नहीं हो पाया है। प्रतिवर्ष लाखों की संख्या में विद्यालयों से निकलने वाले शिक्षित बेरोजगार समस्या को चिंताजनक बनाते जा रहे हैं। कृषि की निरंतर उपेक्षा के कारण गाँव से शहरों की ओर पलायन हो रहा है। बेरोजगारी अपराधी मानसिकता की वृद्धि का कारण बन रही है। बेरोजगारी के कारण भारत में दिनों दिन बढ़ती बेरोजगारी के भी कुछ कारण हैं। इन कारणों का निम्नवत वर्गीकरण किया जा सकता है। जनसंख्या वृद्धि, यह बेरोजगारी समस्या का मुख्य कारण है। जनसंख्या के घनत्व की दृष्टि से चीन के बाद हमारे ही देश का नाम आता है। जनसंख्या तो बढ़ती है, किंतु रोज़गार के स्रोत नहीं बढ़ते। अतः ज्यों ज्यों जनसंख्या बढ़ती है त्यों त्यों बेरोजगारों की संख्या में भी वृद्धि होती जा रही है। दूषित शिक्षा प्रणाली, आज की शिक्षा प्रणाली में व्यावसायिक परामर्श की कोई व्यवस्था अभी संतोषजनक नहीं है। आज का बालक जो शिक्षा पाता है, वह उद्देश्य रहित होती है। आजकल अनेक रोजगारोन्मुख पाठ्यक्रम चलाए जा रहे हैं, किंतु अत्यंत महँगे होने के कारण सामान्य छात्र की पहुँच से बाहर है। इस प्रकार वर्तमान शिक्षा प्रणाली भी बेकारी की समस्या का मुख्य कारण है।
उद्योग नीति, सरकार की उद्योग नीति भी इस समस्या को विकराल बना रही है। हमारे यहाँ औद्योगिकरण के रूप में बड़े उद्योगों को बढ़ावा दिया जाता रहा है। आवश्यक वस्तुओं की आपूर्ति की दृष्टि से यह एक अच्छा कदम है, किंतु मशीनीकरण के कारण बेकारी की समस्या और बढ़ गई है। लघु अथवा कुटीर उद्योगों के विकास के लिए जो प्रयास किए जा रहे हैं वे नितांत अपर्याप्त हैं। वर्तमान सरकार ने मनरेगा योजना को व्यवस्थित बनाकर मुद्रा स्टार्टअप, स्टैंडअप, जनधन खाता योजना आदि के द्वारा बेरोजगारी की समस्या के हल के लिए सार्थक और पारदर्शी प्रयास किए गए हैं। अभी परिणाम भविष्य के गर्भ में है। आरक्षण नीति, आज आरक्षण के नाम पर समाज के एक बड़े शिक्षित वर्ग की दुर्दशा हो रही है। राजनीतिक स्वार्थों के कारण शिक्षित बेरोजगारों की संख्या निरंतर बढ़ती जा रही है। स्वरोजगार योजनाओं का दुरुपयोग, जवाहर रोजगार योजना, नगरीय रोजगार योजना, स्वर्ण जयंती योजना आदि सरकारी योजनाएं केवल स्वार्थी और ऊपर तक पहुंच रखने वाले लोगों की जेबें भरती रही हैं। उनका लाभ वास्तविक पात्रों को मिल पाना बड़ा कठिन रहा है। अब सरकारी योजनाओं के लाभ पात्रों के खाते में सीधे पहुंचाकर इस भ्रष्ट परंपरा को समाप्त करने का प्रयास किया जा रहा है। निवारण के उपाय, किसी समस्या का कारण जान लेने के बाद निवारण का मार्ग स्वयं खुल जाता है। आज सबसे अधिक आवश्यकता सामाजिक क्रांति लाने की है। हम प्राचीन व्यवस्थाओं और मान्यताओं को नए युग के अनुकूल ढालें, श्रम का सम्मान करें, यह परम आवश्यक है। जनसंख्या वृद्धि पर नियंत्रण भी आज के युग की मांग है, किंतु यह कार्य केवल प्रशासनिक स्तर से संभव नहीं हो सकता। सरकार को मुख्य रूप से दो बातों पर ध्यान देना चाहिए। शिक्षा व्यवसाय केंद्रित हो, शिक्षार्थियों को शिक्षा के साथ साथ उचित परामर्श भी दिया जाए, लघु एवं कुटीर उद्योगों को विकसित किया जाए और सभी रोजगार परक योजनाएं व्यवहारिक हो। उपसंहार, आज प्रत्येक राजनीतिक दल अपने चुनावी घोषणा पत्र में बेकारी की समस्या के समाधान का आश्वासन देता है। कोई कोई दल यह भी कहता है कि हम प्रत्येक व्यक्ति को रोजगार देंगे। यदि यह संभव न हुआ तो प्रत्येक बेरोजगार व्यक्ति को बेरोजगारी भत्ता देंगे, किंतु बेरोजगारी भत्ता देने से ही समस्या का समाधान नहीं होगा और फिर यह सब कहने की ही बातें हैं। इस समस्या का हल तब तक नहीं होगा जब तक कि कोई ठोस और सुनियोजित कार्यक्रम लागू नहीं होता। धन्यवाद। जय हिंद।